तो दोस्त आज के इस video में बात करेंगे ओरेकल application support के बारे में, या बेसिकली मैं एक पॉइंट और इसमें discuss करूंगा application support होता क्या है, तो उसके बारे में आज बात करेंगे। तो दोस्त मैं आपको बता दूं, देखो उसी में मैं ओरेकल application support को भी कवर करूंगा और application support को भी कवर करूंगा। तो आ, पहले भी बात करते हैं टोटल सपोर्ट की प्रोफाइल। देखो सपोर्ट की प्रोफाइल दो तरीके से होती है, या तो आप हार्डवेयर एंड Networking support कर लो, जैसे कि आप IT support होता है या इंजीनियर सपोर्ट होता है या फिर desktop support, desktop support L one L two या IT support भी उसको बोल देते हैं। तो बेसिकली ये होता है एक सपोर्ट प्रोफाइल जहाँ पे आपको बेसिक हार्डवेयर ट्रबल शूट करना होता है, नेटवर्क बेसिक ट्रबल शूट करना होता है और लैपटॉप, डेस्कटॉप या प्रिंटर्स वगैरह में जो इशू आते हैं वो बेसिकली आपको वो ट्रबल शूट करने होते हैं। अब वहाँ पे एप्लीकेशन का भी यूज़ होता है, तो बेसिक एप्लीकेशन भी सपोर्ट आपको देना पड़ता है, लाइक इंस्टॉलेशन या ट्रबल शूटिंग या रिमूवल जो भी होता है। तो वहाँ पे ये बेसिक चीज़ें होती हैं ट्रबल शूटिंग की, जो कि आपको एल वन या एल टू लेवल पे करना पड़ता है। अब हम बात करते हैं application support की। तो application support में होता क्या है कि जितने भी एप्लीकेशन हैं, जैसे कि आपका एसक्यूएल हो गया, ओरेकल हो गया, वीएमवेयर हो गया, या और भी जैसे कि एक एमयू एप्लीकेशन, मतलब और भी तरीके के कई एप्लीकेशन होते हैं जिन पे आपको सपोर्ट देना पड़ता है, या कोई हो सकता है सिक्योरिटी टूल भी हो application support का, तो उसका देना पड़ता है। तो बेसिकली उसमें आपका हार्डवेयर पार्ट तो एक साइड हो जाता है, आपको हार्डवेयर टच नहीं करना होता है, एप्लीकेशन का सपोर्ट आपको देना पड़ता है। देखो एसक्यूएल के इंस्टॉलेशन भी बहुत डिफिकल्ट पार्ट है कि जब उसको इंस्टॉल करते हैं तो वो नॉर्मल एप्लीकेशन की तरीके इंस्टॉल नहीं होता है। कोई डेटाबेस का एप्लीकेशन है, कोई सिक्योरिटी टूल एप्लीकेशन है, कोई वीएमवेयर है, कोई वर्चुअल मशीन है जो कि रिमोटली लोग काम करते हैं वर्चुअल मशीन्स पे, तो वो होता है एक application support. या हो सकता है कई application support की जॉब्स होती हैं, जैसे कोई एक एप्लीकेशन बना है, एक कॉलिंग सपोर्ट के लिए एप्लीकेशन बना, जैसे कि जो कस्टमर केयर पे कॉल करते हैं हम लोग, या फिर आ, कोई कंपनी ऐसी है जो कॉल सेंटर पे काम करती है, तो जिस एप्लीकेशन के थ्रू वो कॉल करते हैं, जितने भी आप कॉल्स करते हो कस्टमर केयर पे या कस्टमर केयर से आते हैं, आपने देखा होगा प्लस जीरो डबल वन या थ्री या वट एवर जो भी होता है, या और भी कोई एक्सटेंशन आगे लगा हुआ होता है, तो वो सारे कॉल्स आपको एक एप्लीकेशन के थ्रू आ रहे होते हैं। मैं इंडिविजुअल की बात नहीं कर रहा, क्योंकि अगर आप लैंडलाइन यूज़ कर रहे हो तो हो सकता है उसका भी एक्सटेंशन वैसे ही हो, लेकिन मैं मैं यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन लेवल की बात करूँ तो वहाँ पे एक एक्सटेंशन होता है जो कि वो एप्लीकेशन प्रोवाइडर कंपनी जो होती है वो अपने क्लाइंट को एक एक्सटेंशन पर्टिकुलर बना के देती है कि फॉर सपोज आपका zero double one three nine three nine five eight ये आपका एक मोबाइल नंबर हो गया। जब भी आप कॉल करोगे तो जो कस्टमर के पास कॉल लैंड होगी वो पर्टिकुलर इस एक्सटेंशन से होगी या पर्टिकुलर इस नंबर से होगी। अब वो एप्लीकेशन क्या है, कहीं ना कहीं तो बना होगा बैकएंड में, कोई ना कोई तो उसको मैनेज कर रहा होता है। तो जो वो बैकएंड का काम होता है, जो बैकएंड में वो मैनेज कर रहे होते हैं, उसको हम बोलते हैं application support. अभी देखो क्या होता है, उन्होंने एक एप्लीकेशन बनाया, क्लाइंट को चपका दिया, क्लाइंट को दे दिया। इसके बाद में क्या होता है कि एक यूआई इंटरफेस वो बना के दे देते हैं कि हाँ भैया ठीक है, ये आपका एडमिन पासवर्ड हो गया, ये एडमिन यूजर नेम हो गया, ये आपका पासवर्ड हो गया, लॉगिन करो और यूजर्स को क्रिएट करो और उनको असाइन कराओ, ठीक है। लेकिन उसके पीछे जो बैकएंड का टोटल जो काम होता है application support का, वो थोड़ा सा as compare to desktop support या आईटी सपोर्ट वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है और उसी बेस पे उसका पे स्केल भी होता है, उसकी सैलरी भी अच्छी होती है application support टीम की। और हो सकता है आपको थोड़ा बहुत लिनक्स का भी नॉलेज होना चाहिए या कोई और टूल है, हो सकता है सिक्योरिटी का टूल है तो सिक्योरिटी की थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, या ओरेकल का अगर सपोर्ट है तो आपको ओरेकल का भी नॉलेज होना चाहिए, या कोई डेटाबेस है या कोई एसक्यूएल सर्वर है जैसे डेटाबेस में जो आता है तो हो सकता है आपको उस डेटाबेस को भी मैनेज करना पड़े। तो ये डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स होते हैं सपोर्ट के। और मैं आपको प्रेफर करूंगा कि अगर आपको आईटी सपोर्ट या desktop support की जॉब मिल रही है और दूसरे एंड पर अगर आपको application support की जॉब मिले, अगर आपको सपोर्ट में जाना है तो डेफिनेटली से आप application support ही चूज़ करना, क्योंकि उसकी आगे अच्छी खासी ग्रोथ है। अगर पर्टिकुलर आपने किसी एक application support में मास्टर कर लिया, अच्छे से उसको पढ़ लिया, तो उसमें अच्छा खासा स्कोप और सैलरी होती है। तो होपफुली आप समझ गए होंगे कि एक्चुअली में application support होता क्या है या application support के जो इंजीनियर्स होते हैं वो करते क्या हैं। तो बस आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here.